वेलकम फ्रेंड्स हमारे यूट्यूब चैनल success Adda91 में। फ्रेंड्स बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल वीडियो को स्किप ना करें और पूरा वीडियो लास्ट तक देखें। तो चलिए हम शुरू करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, राइट आंसर गेस करें, क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से। एक प्रीमी ग्रेविडा को ब्रेस्ट फीडिंग के लिए प्रिपेयर करने के लिए आप क्या करेंगे? एक प्रीमी ग्रेविडा को ब्रेस्ट फीडिंग के लिए प्रिपेयर करने के लिए आप क्या करेंगे? ऑप्शन को अच्छे से पढ़ें, उसके बाद आंसर दें। स्तनपान के लिए प्रीमी ग्रेविडा की तैयारी कैसे करेंगे आप बताएं, क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, अच्छे से ऑप्शन को पढ़ें उसके बाद ही आंसर दें, जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन डी आपका राइट होगा। उसे एक्सप्लेन करना कि बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग करवाने से डिलीवरी के बाद होने वाले ब्लड लॉस की जो मात्रा होती है वो कम हो जाती है। ठीक है, उसे एक्सप्लेन करना कि बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग करवाने से डिलीवरी के बाद होने वाला जो ब्लड लॉस होता है वो कम हो जाता है। ठीक है, तो चलिए हम यहाँ पे एक्सप्लेन देखते हैं। डिलीवरी के तुरंत बाद ब्रेस्ट फीडिंग से ब्लड लॉस कम होता है। डिलीवरी के तुरंत बाद ब्रेस्ट फीडिंग करवाने से क्या होता है, ब्लड लॉस कम हो जाता है, क्योंकि बेबी के सकिंग से, जो बेबी के जो सकिंग करता है, बेबी चूसता है, ठीक है, बेबी के सकिंग से क्या होता है कि ऑक्सीटोसिन का लेवल क्या होता है, बढ़ जाता है। जब बेबी सक करता है, ठीक है, तो क्या होता है, ऑक्सीटोसिन का जो लेवल है वो बढ़ जाता है और जो यूट्रस के कॉन्ट्रैक्शन के लिए जिम्मेदार होता है, यूट्रस क्या होता है, सिकुड़ जाता है, कॉन्ट्रैक्शन हो जाता है। ठीक है, यूट्रस के कॉन्ट्रैक्शन के लिए क्या है, जिम्मेदार होता है। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दो नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से। दो नंबर क्वेश्चन है, इसे पढ़ें क्वेश्चन को। एक 25 वर्ष की आ, महिला है, एक 25 वर्ष की लैक्टेटिंग महिला है, एक 25 वर्ष की महिला जिसको बुखार है, ठीक है, फीवर, एक्यूट ब्रेस्ट पेन और स्वेलिंग के साथ आती है। एक 25 वर्ष की महिला है जिसे बुखार भी है अर्थात फीवर है, एक्यूट ब्रेस्ट पेन है, उसके ब्रेस्ट में पेन हो रहा है और स्वेलिंग भी है, उसके साथ वो आती है। निम्न में से कह रहा है कौन सा ऑर्गेनिज्म या एक्यूट ब्रेस्ट प्रॉब्लम कर सकता है। अब आपको बताना है क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। 25 वर्ष की स्तनपान कराने वाली महिला को बुखार, तीव्र स्तन दर्द और सूजन के साथ, मतलब सूजन के साथ भी, मतलब सूजन भी है और तेज दर्द भी हो रहा है। निम्नलिखित में से का मतलब इसको कैसे आप सही करेंगे? क्या कहा जा रहा है कि कौन सा ऑर्गेनिज्म एक्यूट ब्रेस्ट प्रॉब्लम कर सकता है। यहाँ पे आपको देखना है कि किस कारण से ऐसा हो सकता है।
ये किस कारण से ऐसा हो रहा है आपको, तो ये आपको देखना है कि जो महिला को फीवर है, अचानक ब्रेस्ट में स्वेलिंग भी आ गई है और दर्द भी हो रहा है, तो ऐसा किस कारण से हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे स्टेफिलोकोकस, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पे राइट होगा, स्टेफिलो स्टेफी सॉरी स्टेफिलोकोकस, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट है, ये जिम्मेदार है, ठीक है। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें, क्या होता है कि मेमरी ग्लैंड में ब्रेस्ट फीडिंग के समय, मेमरी ग्लैंड में ब्रेस्ट ब्रेस्ट फीडिंग के समय होने वाले इन्फेक्शन को मैस्टाइटिस कहा जाता है। जो मेमरी ग्लैंड है, मेमरी ग्लैंड में ब्रेस्ट फीडिंग के समय क्या होता है कि जो इन्फेक्शन हो जाता है उसको मैस्टाइटिस कहा जाता है, जो प्रायः दूसरे और तीसरे पोस्टपार्टम वीक में होता है। मेमरी ग्लैंड में ब्रेस्ट फीडिंग के समय होने वाले इन्फेक्शन को मैस्टाइटिस कहते हैं, जो हमेशा क्या होता है कि दूसरे और तीसरे पोस्टपार्टम वीक में होता है। मैस्टाइटिस के लिए मुख्य ऑर्गेनिज्म, जो मैस्टाइटिस है उसके लिए जो मुख्य ऑर्गेनिज्म है ये स्टेफिलोकोकस ऑरियस होता है, स्टेफिलोकोकस ऑरियस होता है। जैसे कि क्वेश्चन में दिए गए साइन सिम्टम्स जैसे कि फीवर हो गया, एक्यूट हो गया, ब्रेस्ट पेन हो गया और स्वेलिंग मैस्टाइटिस के लक्षण हैं, ठीक है। जो आपके अभी हमने बताया था कि जो ऑप्शन में अभी दिए हुए हैं, क्वेश्चन में दिए गए थे कि जो साइन और सिम्टम्स दिए गए हैं, जैसे कि मैंने बताया कि फीवर, एक्यूट ब्रेस्ट पेन, ठीक है, अचानक दर्द होना, स्वेलिंग होती है, जो सूजन वगैरह होती है, किसके, मैस्टाइटिस के लक्षण हैं। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तीन है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से, उसके बाद आंसर दें। क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। निम्न में से कौन सा ह्यूमन मिल्क में पाया जाने वाला मेजर प्रोटीन है? कहा जा रहा है कि निम्न में से कौन सा ह्यूमन मिल्क में पाया जाने वाला मेजर प्रोटीन है। निम्न में से कौन सा दूध, मानव दूध में पाया जाने वाला प्रमुख प्रोटीन कौन सा है, आपको बताना है। तो देखिए लैक्टो एल्ब्यूमिन है, ठीक है, लैक्टो एल्ब्यूमिन, ठीक है, ऑप्शन यहाँ पे ए आपका राइट होगा, ठीक है, lacto albumin, option A right है आपका। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें। देखिए यहाँ पे गाय के दूध में केसीन, देखिए सभी को पता है कि गाय के दूध में केसीन होता है, ठीक है, गाय के दूध में केसीन प्रिंसिपल प्रोटीन होता है। ये क्या है केसीन, ये प्रोटीन है, ठीक है, गाय के दूध में केसीन प्रिंसिपल प्रोटीन्स होता है। ह्यूमन मिल्क लैक्टोएल्ब्यूमिन, लैक्टोग्लोबुलिन और लैक्टोफेरिन प्रिंसिपल प्रोटीन होते हैं। ये ह्यूमन मिल्क की वहाँ पे बात की जा रही है। वहाँ पे जो ये फर्स्ट पॉइंट है इसमें गाय के दूध की बात की गई कि गाय के दूध में केसीन प्रिंसिपल प्रोटीन होता है, लेकिन ह्यूमन जो मिल्क है, ठीक है, इसमें क्या होता है कि लैक्टोएल्ब्यूमिन, लैक्टोग्लोब्यूलिन और लैक्टोफेरिन प्रिंसिपल प्रोटीन होते हैं। और यहाँ पे जो थर्ड पॉइंट दिया गया है ओएल्ब्यूमिन, ठीक है, ओएल्ब्यूमिन एग वाइट में पाया जाने वाला, एग वाइट में पाया जाने वाला प्रिंसिपल प्रोटीन होता है तथा यह यही एग में पाया जाने वाला मुख्य एलर्जिक होता है, यही अंडे में पाया जाने वाला मुख्य एलर्जिक होता है। ये क्या होता है, जो ओएल्ब्यूमिन होता है ये अंडे की सफ़ेदी में पाया जाने वाला मुख्य प्रोटीन होता है और इसी अंडे में पाया जाने वाला मुख्य एलर्जिक भी होता है। तो चलिए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से। चार नंबर क्वेश्चन को पढ़ें, उसके बाद आंसर दें। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। New born breast feeding normal food पर शिफ्ट करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि नौज नवजात को स्तनपान कराने पर सामान्य भोजन में शिफ्ट करने की जो प्रक्रिया होती है उसे क्या कहा जाता है? आपको बताना है क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। New born breast feeding normal food पर शिफ्ट करने की जो प्रक्रिया है उसे क्या कहा जाता है? तो देखिए सिंपल क्वेश्चन है, आप बहुत दिनों से पढ़ भी रहे होंगे, ठीक है, पहले भी पढ़ा होगा आपने और रिवीजन भी आप करते रहते हैं हालांकि बुकों से, तो सभी को पता होगा, आप जल्दी से आंसर दें, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन बी यहाँ पे राइट होगा, वीनिंग कहा जाएगा, ठीक है, ऑप्शन बी राइट होगा। न्यू बॉर्न ब्रेस्ट फीड, जो ब्रेस्ट फीडिंग नॉर्मल फूड पर शिफ्ट करने की जो प्रक्रिया होती है उसे वीनिंग कहा जाता है। देखिए कि जो जब बेबी सिक्स मंथ का हो जाता है तो उससे केवल जो ब्रेस्ट फीडिंग है उससे काम नहीं चलता है उसका, ठीक है। तो इसे मतलब नॉर्मल जो फूड है अगर आप उस पर शिफ्ट करेंगे तो उसको शिफ्ट करने की जो प्रक्रिया होती है उसे वीनिंग कहा जाता है। अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन देखते हैं। छः महीने के बाद न्यू बॉर्न को, छः महीने के बाद न्यू बॉर्न को धीरे धीरे ब्रेस्ट फीडिंग से नॉर्मल फूड की ओर शिफ्ट करने की जो प्रक्रिया होती है उसको वीनिंग कहा जाता है। जब छः महीने के बाद न्यू बॉर्न जो होता है उसको धीरे धीरे ब्रेस्ट फीडिंग से नॉर्मल फीडिंग, नॉर्मल फूड्स की ओर, ठीक है, शिफ्ट करने की जो प्रक्रिया होती है, इसे मोड़ने की जो प्रक्रिया होती है कि थोड़ा बहुत खाना खाने लगे या अन्य जो न्यूट्रिशन लेने लगे बच्चा, तो उसको वीनिंग कहा जाता है। क्योंकि छः माह के बाद ग्रोविंग बेबी की, जो बेबी ग्रो कर रहा है, ठीक है, ग्रोविंग बेबी की न्यूट्रिशनल आवश्यकताएं क्या होती हैं, अकेले ब्रेस्ट फीडिंग से पूरी नहीं हो पाती हैं, इसलिए उसे नॉर्मल फूड में क्या होता है, कन्वर्ट करना पड़ता है, ठीक है, शिफ्ट करना करना होता है। तो शिफ्ट जो करने की वो प्रक्रिया होती है उसी को वीनिंग कहा जाता है। तो चलिए हम नेक्स्ट कर, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पाँच नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पढ़े क्वेश्चन को अच्छे से। क्वेश्चन नंबर पाँच को कहा जा रहा है कि जेस्टेशन, ठीक है, जेस्टेशन के कितने मिनिमम पीरियड के बाद, मतलब क्या कहने का है कि गर्भावस्था के दौरान, ठीक है, जेस्टेशन के कितने मिनिमम पीरियड के बाद एक pre term infant adequate breast feeding के लिए ब्रेस्ट ब्रेस्ट पर डायरेक्टली लगा सकते हैं। कहा जा रहा है कि गर्भावस्था के दौरान न्यूनतम अवधि के बाद क्या समय से पहले जन्मे शिशु को पर्याप्त स्तनपान कराया जा सकता है? तो बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है।
तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन डी आपका राइट होगा, ठीक है, 34 वीक्स, ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट होगा। और अब आप यहाँ पे एक्सप्लेन देख लें कि जो न्यू बॉर्न है, न्यू बॉर्न में 32 से 34 वीक्स के पहले बॉर्न होते हैं। न्यू बॉर्न जो कि 32 से 34 सप्ताह से पहले जन्म ले लेते हैं या बॉर्न होते हैं, उनमें क्या होता है, माइनर सकिंग रिफ्लेक्स होता है, उनमें माइनर सकिंग रिफ्लेक्स होता है। अगर उसे हम हिंदी में बात की जाए कि जो नवजात होता है वो 32 से 34 सप्ताह पहले अगर पैदा हुआ है तो उसमें छोटी सी चूसने की जो प्रक्रिया होती है, ठीक है, उसमें जो चूसने की प्रक्रिया होती है माइनर, ठीक है, माइनर सकिंग रिफ्लेक्स, ठीक है, चूसने की जो प्रक्रिया होती है, इसलिए अच्छे से स्वेलो नहीं कर सकते हैं, अतः इसमें एस्पिरेशन, एस्पायरेशन, ठीक है, सॉरी यहाँ पे आप देखिएगा, एस्पायरेशन की रिस्क होती है, ठीक है, इसलिए अच्छे से स्वेलो नहीं कर सकते हैं और इनमें क्या होता है कि एस्पिरेशन की रिस्क होती है, एस्पायरेशन की रिस्क बढ़ जाती है। अब कहा जा रहा है इसे हिंदी में अच्छे से देख ले कि नवजात जो है वो 32 से 34 सप्ताह पहले अगर पैदा हुआ है तो उसमें उसमें एक छोटी सी प्रॉब्लम्स होती है कि वो चूसने की जो प्रक्रिया होती है उसमें उसे प्रॉब्लम्स होती है, इसलिए अच्छे से निगलने में उसे दिक्कत होने लगती है क्योंकि वो 32 से 34 सप्ताह में पैदा हुआ है, इस वजह से जो सकिंग करने में, सकिंग रिफ्लेक्स में काफ़ी प्रॉब्लम्स पैदा होती है। अतः जो उसकी मूल आकांक्षा का जोखिम होता है, ये अगर कहा जाए एस्पायरेशन, ठीक है, इसका मतलब होता है आकांक्षा, मूल आकांक्षा की जोखिम होता है, रिस्क बढ़ जाता है। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 आपके स्क्रीन पर है। निम्न में से कौन सा फैक्टर एक पोस्टपार्टम मदर में ब्रेस्ट मिल्क की सप्लाई को कम करने के कारण हो सकता है? बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। निम्न में से कौन सा फैक्टर एक पोस्टपार्टम मदर में ब्रेस्ट मिल्क की सप्लाई को कम करने के कारण हो सकता है? अब आपको बताना है क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। क्वेश्चन नंबर 6 आपकी स्क्रीन पर। निम्नलिखित में से कौन सा कारक प्रसवोत्तर माँ में स्तन के दूध की आपूर्ति कम करने का कारण हो सकता है? तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन आपका ए राइट होगा, supplemental feeding with formula, supplemental supplemental feedings with formula, formula के साथ पूरक आहार, ऑप्शन ए आपका राइट है। अब हम यहाँ पे एक्सप्लेन देख लेते हैं। Both supplemental feedings and moderate to heavy alcohol drink production can decrease milk. कहा जाए कि पुअर जो सॉरी पूरक आहार और मध्यम से भारी अल्कोहल पेय उत्पादन दोनों पेय उत्पादन दोनों ये क्या करते हैं, दूध, दूध कम कर सकता है। पूरक आहार और मध्यम से भारी जो अल्कोहल पेय पदार्थ, ये उत्पादन, उनका पेय पदार्थों का उत्पादन है, ये दोनों क्या करते हैं, दूध को कम कर सकते हैं। अब यहाँ पे देख लें कि if baby is giving supplemental feeding with formula the intensity of their sucking reflex is decrease with sorry which cause less than less milk production. यदि शिशु फार्मूला के साथ पूरक आहार दे रहा है, ठीक है, तो उनके चूसने की जो प्रक्रिया होती है, सकिंग करने की प्रक्रिया होती है, प्रक्रिया की तीव्रता कम हो जाती है। सकिंग करने की जो, चूसने की जो प्रक्रिया है वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है, ठीक है, तीव्रता कम हो जाती है, जिससे दूध का उत्पादन भी कम हो जाता है, जिससे दूध का, ठीक है, जो मिल्क प्रोडक्शन है वो भी कम हो जाता है, ठीक है, लेस हो जाता है। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सात है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से। क्वेश्चन नंबर सात को, हॉस्पिटलाइजेशन, हॉस्पिटलाइजेशन के दौरान छः माह से कम उम्र के इन्फेंट में क्या रिएक्शन होगा, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। अस्पताल में भर्ती होने के दौरान छः महीने से कम उम्र के शिशु में क्या प्रतिक्रिया होगी, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। अच्छे से पहले क्वेश्चन को समझ लें, उसके बाद आंसर दें। हॉस्पिटलाइजेशन के दौरान छः माह से कम उम्र के जो इन्फेंट हैं, ठीक है, शिशु हैं, उनमें क्या रिएक्शन होगा। तो देखिए so less anxiety, option D यहाँ पे राइट होगा, सो लेस एंग्जाइटी। क्या होगा, कम चिंताएं दिखाएं, ठीक है, उसमें कम चिंताएं दिखेंगी। अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन देखते हैं कि छः माह से कम उम्र के इन्फेंट अर्थात हॉस्पिटल, हॉस्पिटलाइजेशन के दौरान कम एंग्जाइटी दिखाते हैं, वह छः से बारह माह के बीच में सेपरेशन एंग्जाइटी दिखाते हैं। अगला पॉइंट है कि विरोध, प्रोटेस्ट और निराशा, डिसपेयर और रिएक्शन हॉस्पिटलाइजेशन के दौरान टोडलर द्वारा दिखाई जाती हैं। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से, उसके बाद आंसर दें। क्वेश्चन नंबर एट है, क्वेश्चन को पढ़ें उसके बाद आंसर दें। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। एक तीन वर्ष के हॉस्पिटलाइज बच्चे में झपकी, नैप, ठीक है, झपकी के दौरान बिस्तर गीला करने पर नर्स को क्या करना चाहिए। एक तीन वर्ष के हॉस्पिटलाइज्ड बच्चे ने झपकी अर्थात नैप के दौरान बिस्तर गीला करने पर नर्स को क्या करना चाहिए, तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन आपका सी राइट होगा, घटना के बारे में बात किए बिना क्लोथ्स को चेंज करना, ठीक है, घटना के बारे में बात किए बिना जो क्लोथ्स होते हैं, कपड़े होते हैं, उनको बदलना, चेंज करना, ठीक है। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें कि तीन वर्ष का बच्चा हॉस्पिटलाइजेशन के दौरान या के कारण, तीन वर्ष का जो बच्चा है हॉस्पिटलाइज हॉस्पिटलाइजेशन के कारण regression start to have like infant bed bed wetting, ठीक है, जैसे कि रिएक्शन दिखाता है, मतलब तीन वर्ष का जो बच्चा है वो हॉस्पिटलाइजेशन के कारण रिग्रेस, ठीक है, रिग्रेस जैसी रिएक्शन दिखाता है। अतः तीन वर्ष के बच्चे के द्वारा, तीन वर्ष के बच्चे के द्वारा हॉस्पिटलाइजेशन के दौरान बेड, जो बेड आपका बेड वेटिंग, ठीक है, बेड वेटिंग, ठीक है, बेड वेटिंग में होता है जैसे जो आपका ये वेट हुआ है, ठीक है, इसका मतलब होता है गीला करना, ठीक है, वेट, तो ठीक है, वेटिंग गीला करना, ठीक है, वेटिंग करना एक सामान्य रिएक्शन है, इसलिए घटना को बिना डिस्कस किए हुए नर्स के द्वारा कपड़े बदलना चाहिए, ठीक है, नर्स के द्वारा क्या करना चाहिए, कपड़े बदलना चाहिए। तीन साल के बच्चे के अस्पताल में भर्ती होने के कारण प्रतिगमन, ठीक है, शिशु के शिशु की तरह व्यवहार करना, शिशु शिशु की तरह व्यवहार करना शुरू शुरू करना, उदाहरण के लिए बिस्तर गीला करना जैसे, ठीक है, जैसी प्रतिक्रिया अगर वास्तव में तीन साल के बच्चे के अस्पताल में भर्ती होने के दौरान बिस्तर गीला करना एक सामान्य प्रतिक्रिया है, इसलिए घटना पर बिना चर्चा किए, ठीक है, नर्स के द्वारा काम करना चाहिए, उसके कपड़े को बदल बना बिना निष्कर्ष जो डिस्कस किए उसके जो कपड़े होते हैं उनको बदल देना चाहिए, ठीक है। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन आपके स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से, उसके बाद आंसर दें। सिंपल क्वेश्चन है, पढ़ें क्वेश्चन को कि एक न्यू बार्न जो इंट्रायूट्राइन ग्रोथ कर्व के 90 परसेंटाइल से ऊपर है उसे क्या कहा जाएगा। पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से कि एक न्यू बॉर्न जो इंट्रायूट्राइन ग्रोथ कर्व के 90 परसेंटाइल से ऊपर है उसे क्या कहेंगे आप। गेस करें क्या होगा इसका right answer. Question number nine है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से। तो देखिए जो एक नवजात शिशु है जो अंतर्गर्भाशयी विकास वक्र के नब्बे नब्बे प्रतिशत से ऊपर है उसे आप क्या कहेंगे। तो देखिए ऑप्शन बी राइट होगा, गर्भकालीन आयु के लिए बड़ा, ठीक है, लार्ज फॉर जेस्टेशनल एज, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें कि लार्ज फॉर जेस्टेशनल एज जिसे एलजीए कहा गया है, ठीक है, लार्ज फॉर जेस्टेशनल एज एक टर्म है जिसका उपयोग ऐसे न्यूबॉर्न के लिए किया जाता है जिसका बर्थ वेट जिसका birth weight intrauterine growth curve के 90 परसेंटाइल से ऊपर होता है।
अगला पॉइंट है कि ऐसे बेबीज, ऐसे बेबी जो, जो ऐसे बेबीज को जन्म के 24 घंटे में, जो ऐसे बेबीज होते हैं उनको जन्म के 24 घंटों के बाद या 24 घंटे में हाइपोग्लाइसेमिया के साइन के लिए माइनर करना चाहिए, क्योंकि एलजीए में डायबिटिक मदर होने की संभावना अधिक होती है। कहा जा रहा है कि ऐसे शिशुओं में 24 घंटे के जन्म के बाद हाइपोग्लाइसेमिया के लक्षणों की निगरानी की जानी चाहिए, क्योंकि एलजीपीए, ठीक है, सॉरी एलजीए, एलजीपीए मैंने बोला एलजीए, ठीक है, large large for gestational age जिसे कहा जाता है, एलजीए में मधुमेह वाला या मधुमेह वाली माँ होने की संभावना क्या होता है, अधिक हो जाती है, डायबिटीज़ होने की संभावना अधिक होती है। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से, उसके बाद आंसर दें। क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। क्वेश्चन नंबर 10 है, यदि एक बेबी, यदि एक बेबी 42 वीक, ठीक है, 42 वीक्स, ठीक है, यदि एक बेबी 42 वीक की प्रेगनेंसी के बाद जन्म ले, अगर एक जन्म लेता है तो उसे क्या कहेंगे? ठीक है, एक बेबी है जो बयालीस सप्ताह के, बयालीस सप्ताह की प्रेगनेंसी के बाद में जन्म लेता है तो उसे आप क्या कहेंगे? आपको बताना है क्या कहेंगे उसे, गेस करें। तो देखिए वो post partum, post mature infant होगा, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा, परिपक्व शिशु के बाद, ठीक है, जन्म लेना, पोस्ट मैच्योर इन्फेंट। अब आप यहाँ पे एक्सप्लेन देख लें, जो बेबी जो 42 सप्ताह अर्थात 42 वीक्स अर्थात मतलब कहने का दो सौ चौरानवे दिन, दो सौ चौरानवे डेज, ठीक है, की प्रेगनेंसी के बाद जन्म लेता है तो उसे पोस्ट टर्म इन्फेंट कहा जाएगा, ठीक है। बेबी जो 42 सप्ताह या 42 वीक की प्रेगनेंसी के बाद में जन्म लेता है उसे पोस्ट टर्म इन्फेंट कहा जाता है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 11 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पढ़ें क्वेश्चन को। Crawling of an infant occur at, guess करें क्या होगा इसका राइट आंसर। देखिए लास्ट क्वेश्चन है हमारा, जो crawling of an infant occur at, कहा जा रहा है कि शिशु का रेंगना किस स्थान पर होता है या किस समय पर होता है, कितने महीने पर होता है। यहाँ पे हमने स्थान बोल दिया, ठीक है, कितने महीनों पर होता है। Crawling of an infant occur at, शिशु का रेंगना किस महीने पर शुरू होता है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। सिंपल क्वेश्चन है। जो शिशु है थोड़ा थोड़ा रेंगना शुरू करता है, ठीक है, तो देखिए ये नौ से आठ से नौ महीने पर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए आपका राइट होगा, एट टू नाइन मंथ, ठीक है। ये 8 से 9 महीने पर क्या होता है, जो इन्फेंट होता है, जो बेबी होता है, वो क्या होता है, रेंगना शुरू कर देता है, थोड़ा थोड़ा इधर उधर घूमना शुरू करता है, रे-, रेंगना शुरू कर देता है।
तो अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन देख लेते हैं कि crawling on abdomen and creep on hands and knees occur at eight to ten month, ठीक है। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि पेट के बल रेंगना और हाथों तथा घुटनों पर रेंगना, क्योंकि जब क्रॉलिंग करेगा तो एब्डोमेन पेट के बल भी रेंगे, रेंग इधर उधर घूमेगा, क्रीप से क्रीपिंग करेगा, एंड हैंड्स एंड नीज घुटनों के बल भी इधर उधर कोशिश करेगा। तो उसे वो कब करता है, तो वो आठ से दस महीने या आठ से नौ महीने के बीच में करता है। अगर आठ ऑप्शन में अगर आठ से दस दिया हो तो वो भी राइट होगा, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि आठ से नौ महीना नहीं दिया होता है तो ऑप्शन में आठ से दस दिया गया है तो वो भी राइट होगा, ठीक है। क्योंकि जो यहाँ पे जो ऑप्शन है उसमें आठ से नौ ही महीने दिए गए हैं, ठीक है। तो आठ से नौ महीने या आठ से दस महीने दोनों राइट होंगे, लेकिन अगर दोनों दिया हो तो आठ से नौ महीना ही राइट होगा आपका, लेकिन उसे दोनों नहीं देते हैं, ठीक है, दोनों दे ही नहीं सकते, क्योंकि ये इन्होंने एग्जैक्ट कोई बात नहीं की गई कि या नहीं। यहाँ पे ये क्या है कि मतलब मोस्टली है लगभग में, यहाँ पे एकदम एग्जैक्ट नहीं बताया गया कि मतलब आठ से नौ महीने में ही रेंगेगा। कभी कभी कुछ बच्चे हैं कि कुछ भी नहीं करते हरकत, एक एक साल तक नहीं करते हैं, ठीक है। तो ये क्या है कि मोस्टली आठ से नौ महीने इन्होंने मतलब बात दी, मतलब कहा है कि आठ से नौ महीने में जो वैज्ञानिकों का रिसर्च है उस रिसर्च के अनुसार इन्होंने बात की है कि आठ से नौ महीने में बच्चा क्रॉलिंग करने लगता है, रेंगने लगता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स हमारा लास्ट क्वेश्चन था, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।